सब्सक्राइब कीजिए नीचे दिए गए रेड बटन से और बाद में बेल आइकन दबाएं हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। दोस्तों, Bureau of Indian Standards short form में बीस, इसमें एक लेटेस्ट Notification जारी हुआ है। इसमें 155 Vacancies है Young Professional, Interns और ट्रेनी पोस्ट के लिए। इसकी last date Apply Online करने की 25/4/2018 है और रिटन टेस्ट या इंटरव्यू के माध्यम से इसमें सिलेक्शन होगा। Vacancies की शॉर्ट डिटेल्स देख लेते हैं। Young Professional की 46 Vacancies है और सैलरी इसमें पचास हज़ार रुपये पर मंथ दी जाएगी। Intern के लिए छः Vacancies है और पाँच हज़ार रुपये सैलरी है इसमें पर मंथ के लिए। Graduate Engineer Trainee के लिए तैंतालीस Vacancies है और सैलरी पैंतीस हज़ार रुपये पर मंथ है। Science Graduate Trainee के लिए बाईस Vacancies है और सैलरी पैंतीस हज़ार पर मंथ है। और Diploma Trainee के लिए अड़तीस Vacancies है और तीस हज़ार रुपये सैलरी पर मंथ के लिए है। तो Total एक सौ पचपन Vacancies है। इसके बाद Eligibility Criteria देख लेते हैं। Young Professional पोस्ट के लिए पैंतीस ईयर्स से कम एज होनी चाहिए और इसमें Qualification मास्टर डिग्री पास होना चाहिए, जैसे कि B.Tech, MBA, C ए या इसके बराबर पास होना चाहिए। और Intern रिक्रूटमेंट के लिए ग्रेजुएशन, पोस्ट ग्रेजुएशन पास होना चाहिए। ट्रेनिंग के लिए एज पैंतीस से कम और B.Tech, ग्रेजुएट या डिप्लोमा इन इंजीनियरिंग का पास होना चाहिए। इस रिक्रूटमेंट पर अप्लाई करने के लिए आपको इसकी Official Website bis dot G O V dot in पर जाना होगा और इस वेबसाइट के ओपन होने के बाद इधर राइट साइड में व्हाट्स न्यू सेक्शन में engagement of professional on terms basis link पर क्लिक करना है। इस लिंक पर क्लिक करने के बाद एक न्यू पेज ओपन हो जाएगा। आप यहाँ देख सकते हैं रिक्रूटमेंट एडवर्टाइजमेंट्स या रिजल्ट सेक्शन में ये Young Professional के लिए डिटेल Advertisement आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं और Interns के लिए यहाँ से और ट्रेनी के लिए यहाँ से। और इम्पोर्टेंट इंस्ट्रक्शंस है अप्लाई करने के लिए ये लिंक है और Apply Online करने के लिए आपको click here to apply online link पर क्लिक करना होगा। Click here to apply online link पर क्लिक करने के बाद एक न्यू पेज ओपन हो जाएगा। आप यहाँ पर देख सकते हैं ये बॉक्स, इस बॉक्स पर क्लिक कर इस बॉक्स पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर सबमिट करना होगा। सबमिट करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर नेम, फादर्स नेम, पोस्ट जो अप्लाई कर रहे हैं आप उसको सिलेक्ट करना है, एरिया सेलेक्ट करना है, स्टेशन ऑफ पोस्टिंग, और उसके बाद आप देख सकते हैं बिल्डिंग। ऐसे ही आपको पूरी जानकारी इसके अंदर भरनी है और पूरी डिटेल्स भरने के बाद में आप यहाँ पर देख सकते हैं सबमिट, सबमिट बटन पर क्लिक करना है। तो ऐसे आपका ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कंप्लीट होगा। तो दोस्तों, इस रिक्रूटमेंट की और जानकारी के लिए लिंक नीचे मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप वहां से इनके डिटेल्ड Advertisement डाउनलोड कर सकते हैं तीनों पोस्ट के। और Apply Online का लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप वहां से डायरेक्ट Apply Online भी कर सकते हैं।